जय हिंद, स्वागत है आपका अपने स्टडी 24 Jharkhand यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपसे Jharkhand बोर्ड के मैट्रिक के छात्रों के 3 अप्रैल को होने वाले संस्कृत के बोर्ड एग्जाम के लिए कुल मिलाकर के 40 वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर लेकर के आया हूं, जो आप सभी छात्रों के लिए काफी महत्वपूर्ण है और इसमें से बहुत सारे प्रश्न आपके 3 अप्रैल को होने वाले संस्कृत के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और सीरियल नंबर 1 से लेकर के 40 तक के सभी वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर को एक एक करके देखते हैं। और दोस्तों इसमें आपका सबसे पहले दिया गया खंड का अपठित गद्यांश 5 अंक का, और यहाँ पर निर्देश दिया गया कि अधोलिखितम गद्यांशम पठित्वा विकलेभ्य उत्तरानि चित्वा लिखंतु, यानी कि यहाँ पर आपके लिए एक अपठित गद्यांश दिया गया जिस गद्यांश को पढ़ करके इस पर आधारित नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर आपको लिखना है। और दोस्तों यहाँ पर ये जो अपठित गद्यांश दिया गया, इस गद्यांश में एक बहुत ही सुंदर इंटरेस्टिंग कहानी है जो एक राजा का कहानी है और ये आपका संस्कृत में लिखा हुआ है, लेकिन हम अभी आपको हिंदी में सुनाएंगे। आप लोग इस कहानी के मजे लीजिए और साथ ही साथ इस पर आधारित नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर को भी लिखिए। और दोस्तों इसमें कहानी दिया गया है कि राजा दिलीप सूर्यवंशी नृप आसीत, राजा दिलीप सूर्यवंशी राजा था। आगे इसमें लिखा हुआ है कि सब विद्वान प्रजापालक पराक्रमी परिश्रमी च आसीत, वह विद्वान प्रजापालक पराक्रमी और परिश्रमी था। आगे इसमें लिखा हुआ है कि न्यायन सब पितृवत प्रजा पालयति अस्मा, न्याय के साथ वह पिता के समान प्रजा का पालन करता था। यदा दिलीप चिरम संततिम न अलबध तदा गुरु वशिष्ठ से आश्रमम अगच्छत, जब लंबे समय तक उसको पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई तब वह अपने गुरु वशिष्ठ के आश्रम में पहुंचा। आगे इसमें लिखा हुआ है कि तत्र वशिष्ठ सौ शिष्यम दिलीप कामधेनु पुत्रिया नंदिनिया सेवार्थम आदि देश, यानी कि उस यहाँ पर जो लिखा है कि वहां वशिष्ठ ने अपने शिष्य दिलीप को कामधेनु की पुत्री नंदनी को दिया और उसकी सेवा करने का आदेश दिया। यहाँ पर हम कहानी आपको बता दें कि वशिष्ठ ने कामधेनु की जो पुत्री थी, यानी कि जो छोटी सी गाय थी, छोटी बछड़ी थी, तो उसकी सेवा के लिए जो है राजा को दिया और कहा कि इसकी सेवा करो तो तुमको पुत्र की प्राप्ति हो जाएगी। आगे इसमें लिखा हुआ है कि दिलीप सौ भार्या सुदक्षिणा सह एक विंशति दिवस पर्यंतम गौ सेवाम अकरोत, यानी कि राजा दिलीप ने अपनी पत्नी सुदक्षिणा के साथ मिल करके 21 दिनों तक लगातार गौ की सेवा की, उसकी उन्होंने सेवा की दिन रात हमेशा। इसके बाद आगे इसमें लिखा हुआ है कि दवा विंशतितमे दिवसे एक सिंहम नंदिन्याम आक्रमत, यानी कि 20वें दिन एक सिंह ने नंदनी गाय पर आक्रमण किया। आक्रमण किया तो क्या हुआ, आगे इसमें लिखा हुआ है कि दिलीपा गौ रक्षाए सब शरीरम एवं समर्पितवान, यानी कि गौ रक्षा के लिए राजा दिलीप ने अपने आप को सिंह के सामने समर्पित कर दिया और कहा कि तुम गाय के स्थान पर मुझे खा जाओ, लेकिन हमारे गुरु के नंदनी गाय को छोड़ दो।
इसके आगे इसमें लिखा हुआ है कि तदा नंदनी अति प्रसन्ना अभवत, तब नंदनी बहुत प्रसन्न हुई। दोस्तों यहाँ पर जो ये सिंह आया था, सिंह को किसने लाया था? नंदनी गाय ने जो है राजा दिलीप की परीक्षा के लिए उसको आमंत्रित किया था या फिर कहें कि रचना किया था, और वो जो है आया, जब उस पर आक्रमण करने आया, जब राजा ने अपने आप को वहां समर्पित कर दिया कि तुम मुझे खा लो, इस नंदनी गाय को छोड़ दो, तब नंदनी गाय को समझ में आ गया कि राजा जो है वो बिल्कुल ही बहुत ही अच्छे ढंग से हमारी सेवा कर रहा है, यानी कि गौ सेवा कर रहा है। और इससे जो है नंदनी गाय बहुत प्रसन्न हो गई। प्रसन्न होने के बाद क्या हुआ, इसमें आपका दिया गया है जिसमें लिखा हुआ है कि नंदनी राजे पुत्र प्राप्ति वरम च अददात, यानी कि उन्होंने राजा को पुत्र प्राप्ति का वर दिया, आशीर्वाद दिया। आगे इसमें लिखा हुआ है कि नंदनिया प्रसादेन दिलीप पुत्रवान अभवत, नंदनी के प्रसाद से यानी कि उसके आशीर्वाद से दिलीप जो है पुत्रवान हुआ। तो दोस्तों इस तरह से इस कहानी में यह दिया गया है। इसका हम लोग आगे बढ़े तो इस पर आधारित जो आपका प्रश्न पूछा गया है वह है कि कह सूर्यवंशी नृप आसित, यानी कि सूर्यवंशी राजा कौन था? तो राजा दिलीप था। इसका दूसरा प्रश्न है कि दिलीपा कस्य आश्रमम अगच्छत, यानी कि दिलीप किसके आश्रम में गया? तो गुरु वशिष्ठ से, ऑप्शन नंबर तीन आपका सही है। इसका तीसरा प्रश्न है कि कस्या प्रसादेन दिलीप पुत्रवान अभवत, यानी कि किसके आशीर्वाद से दिलीप पुत्रवान हुआ? तो वो हुआ नंदनिया, यानी कि ये नंदनी के आशीर्वाद से। इसका हम लोग आगे बढ़े तो आपका चौथा प्रश्न है कि दिलीप से भार्या का आसित, यानी कि दिलीप की पत्नी कौन थी? तो वह सुदक्षिणा थी, ऑप्शन नंबर चार आपका सही है। इसका पांचवा प्रश्न है कि आश्रमम अगच्छत अत्र अगच्छत इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किम, यानी कि यहाँ पर ये जो अगच्छत है तो इस क्रियापद का कर्तृपद क्या है? तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर दो दिलीप। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका आगे दिया गया खंड ख जिसमें लिखा हुआ पठित अबोधनम बीस अंक, और इसमें निर्देश दिया गया कि अधोलिखितम गद्यांशम पठित्वा प्रश्नानाम उत्तरानि विकलेभ्य चित्वा लिखंतु, यानी कि यहाँ पर आपके लिए अब ये पठित गद्यांश दिया गया है जो आपके किताब से लिखा गया है, यह भी एक कहानी है और इसको आपको पढ़ने के बाद नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर लिखना है। और दोस्तों यहाँ पर ये जो कहानी दिया गया है कि कहचित कृषका बलिवर्धभ्याम क्षेत्र कर्षणम कुर्वन् आसीत, यानी कि यहाँ पर ये जो कहानी दिया गया इसमें कहा गया है कि कोई किसान दो बैलों से खेत की जुताई कर रहा था और उन दोनों बैलों में से एक शरीर से कमजोर था जो चलने में असमर्थ था, और वह किसान उस दुर्बल बैल को कष्टपूर्वक हाँक रहा था। वह हल के साथ चलने में असमर्थ था, अतः खेत में गिर गया और क्रोधित किसान ने उस बैल को उठाने का बहुत प्रयत्न किया, फिर भी वह बैल नहीं उठा और भूमि पर गिरा हुआ अपने पुत्र को देखकर सभी गायों की माता सुरभि के दोनों आंखों में आंसू बहने लगे और सुरभि के इस अवस्था को देखकर देवताओं के राजा इंद्र ने इससे पूछा कि हे प्रिय गाय, क्यों इस प्रकार रो रही हो, कहिए, ऐसा कहा। तो इस तरह से आपका इस संस्कृत वाले गद्यांश में कहानी दिया गया है। दोस्तों इसको चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इससे आधारित जो नीचे प्रश्न दिए गए हैं उसके उत्तर को एक एक करके देखते हैं। और इसमें आपका छठा प्रश्न पूछा गया कि कृषक किम कुर्वन आसीत, यानी कि कृषक क्या कर रहा था, तो वो क्षेत्र कर्षणम कर रहा था, यानी कि खेत की जुताई कर रहा था। इसका सातवां प्रश्न है कि तयो एक वृषभा की दृशा आसीत, यानी कि उन, उन दोनों में से एक बैल कैसा था, तो वह दुर्बल था, कमजोर था। इसका आठवां प्रश्न है कि ऋषभा कुत्र पपात, यानी कि बैल कहाँ गिर गया, तो जो है आपका क्षेत्रे यानी कि खेत में गिरा था। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका नौवां प्रश्न पूछा गया है कि सर्व धेनुनाम माता का आसीत, यानी कि सभी गायों की माता कौन थी, तो आपकी सुरभि थी, यानी कि ऑप्शन नंबर एक आपका सही है। इसका दसवां प्रश्न है कि सुराधीप इति पदम कस्मै प्रयुक्तम, यानी कि सुराधीप जो पद है ये किसके लिए प्रयुक्त हुआ है, तो दोस्तों ये प्रयुक्त हुआ है इंद्राय के लिए, यानी कि इंद्र भगवान के लिए। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका अगला जो निर्देश दिया गया है कि अधोलिखितम श्लोकम पठित्वा प्रश्नानाम उत्तराणि विकलेभ्य चित्वा लिखंतु, यानी कि यहाँ पर आपके लिए एक श्लोक दिया गया है जिस श्लोक को आपको पढ़ना है, समझना है और इस पर आधारित नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर लिखना है, जिसमें आपका श्लोक दिया गया है कि सेवितव्य महावृक्ष फल छाया समन्विता यदि देवात फलम नास्ति छाया केन निर्वायते। ये जो श्लोक है इसका अर्थ है कि फल और छाया से युक्त बड़े वृक्ष का ही सेवन करना चाहिए। यदि भाग्यवश उसमें फल नहीं भी लगे तो उनकी छाया को कौन रोक सकता है। अर्थात गुणवान की संगति में रहने से सदैव उपकार ही होता है, चाहे उनके पास धन हो या नहीं। तो इस तरह से इस श्लोक का ये अर्थ है। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इससे आधारित जो प्रश्न पूछे गए हैं उसके उत्तर को एक एक करके देखते हैं। और इसमें आपका ग्यारहवां में प्रश्न पूछा गया कि फल छाया युक्त क सेवितव्य, तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा महावृक्षा। इसका बारहवां प्रश्न है कि देवात किम न भवति, तो देवात जो है फलम न भवति। इसका आपका तेरहवां प्रश्न है कि लोकेन का न निर्वायते, और इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर एक छाया। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो चौदहवां प्रश्न पूछा गया है वह है कि देवात इति पदस्य समानार्थक पदम किम अस्ति, यानी कि देवात का समानार्थक शब्द इसमें कौन सा है, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर चार, जो आपका ये देख रहे हैं दो भार्ग्यात, यानी कि ऑप्शन नंबर चार आपका सही है। इसका पंद्रहवां प्रश्न है कि नास्ति इति पदस्य संधि विच्छेदम कुरुत, यानी कि नास्ति का संधि विच्छेद करना है आपको, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर टू न जोड़ अस्ति, ये है आपका सही उत्तर। तो इस तरह से हम लोगों ने कुल मिलाकर के चौदह प्रश्नों के उत्तर को देख लिया।
इसका दोस्तों आगे आपका निर्देश दिया गया है कि अधोलिखितम नाट्यांशम पठित्वा प्रश्नानाम उत्तरानि विकलेभ्य चित्वा लिखंतु, यानी कि यहाँ पर आपके लिए एक नाटक खेला गया है, नाटक लिखा गया है। इस नाटक को आपको देखना है, पढ़ना है, समझना और इससे आधारित नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। और दोस्तों यहाँ पर जो नाटक खेला गया है जिसमें हम लोग देख रहे हैं कौन कौन से पात्र या कलाकार हैं, तो इसमें दिया गया विदूषका, लवा, विदूषिका और नीचे आपका राम इत्यादि भी है। तो इस नाटक का अर्थ क्या है, इसमें जो दिया गया है भीड़ से, इसका जो हिंदी होता है भीड़ से मैं फिर से पूछूंगा। प्रकाश, यहाँ जो देख रहे हैं प्रकाशम मतलब प्रकाश, तुम्हारी माता का नाम क्या है। इसका आगे यहाँ पर लव बोलता है कि उसके दो नाम है। विदूषक पूछता है कथम ही, यह कैसे। इसके आगे हम लोग बढ़े तो इसमें बोल रहा है लव, ये जो लव बोल रहा है क्या बोल रहा है कि तपस्या के जंगल के निवासी उसे भगवान वाल्मीकि की पुत्र वधु देवी कहते हैं। इसका राम क्या बोलता है, राम बोल रहा है और इतने सारे लोग, यह सिर्फ एक फल है। इसका जो हिंदी में होगा ये होगा। इसका आगे हम लोग बढ़े तो विदूषक क्या बोलता है, वह निकलता है आप आज्ञा दें। इसका अर्थ होता है वह निकलता है और इसका अर्थ होता है आप आज्ञा दें। इसका राम क्या बोल रहा है, राम बोल रहा है क्या मेरे और मेरे लड़कों का पारिवारिक इतिहास बिल्कुल एक जैसा है। आगे हम लोग बढ़े तो यहाँ पर दिया हुआ नेपथ्य मतलब मंच पर इस समय। तो इस तरह से इस नाटक में ये सारा चीज खेला गया है। और इस पर आधारित जो आपका सोलहवां प्रश्न पूछा गया है, इसमें पूछा गया है कि कुमारियों रामस्य किम समरूप आसीत। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर चार, जो आपका दिया गया यहाँ पर कुटुंब वृत्तांत, ये आपका सही है। इसके बाद आपका सोलहवां प्रश्न है कि सम्माननीय मुनि योग केन कथित, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर है रामेन। इसके बाद अठारहवां प्रश्न है कि वाल्मीकि सीताम किम नामना संबोधयति, यानी कि वाल्मीकि सीता को किस नाम से संबोधित करती थी, तो वधु। इसके बाद आपका उन्नीसवां प्रश्न है कि तपोवन वासीना वैदेही किम नामना संबोधयंती, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर टू देवी। आपका ये जो सही है दूसरा ऑप्शन सही है। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका बीसवां प्रश्न पूछा गया है कि विधीयते इत्यस्मिन पदे कह लकार अस्ति, यानी कि विधीयते में जो पद है वो इसमें कौन सा लकार है। तो दोस्तों इसमें आपका लट लकार है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक आपका सही है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो इक्कीसवां प्रश्न पूछा गया है तो उसके लिए निर्देश है कि रेखांकित पदेशु प्रश्नवाचक पदानि विकलेभ्य चित्वा लिखंतु, यानी कि यहाँ पर ये जो आपका वाक्य दिए गए हैं प्रश्न संख्या इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस इत्यादि में, तो यहाँ पर ये जो रेखांकित पद है यानी कि शब्द है, तो यहाँ पर कौन सा शब्द आप डालेंगे जो ये प्रश्नवाचक चिन्ह बन जाए। तो दोस्तों इसका जो हम लोग उत्तर देखें, इक्कीसवां में पूछा गया कि विविषा प्राणिना आकाशे पिपीलिका इव निहयन्ते, तो यहाँ पर क्या डालेंगे, तो यहाँ पर आपको डालना होगा ऑप्शन नंबर जो एक में दिया गया है कीदृशा, यानी कि विविशा प्राणिना आकाशे पिपीलिका इव निहंते में यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसको दे देंगे तो हो जाएगा कीदृशा पान-, पानीना आकाशे पिपीलिका इव निहंते, है ना। तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर एक। इसका बाईसवां प्रश्न है कि उद्याने पक्षीनाम कलरम चेत प्रसादयति, तो यहाँ पर आप क्या डालेंगे तो ये प्रश्नवाचक चिन्ह बन जाएगा। यहाँ पर आपको डालना होगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि केसाम, उद्याने केसाम कलरम चेत प्रसादयति, ठीक है। इसका हम लोग आगे बढ़े तो आपका तेईसवां प्रश्न है कि प्रकृत्या सन्निध्यो वास्तविक वास्तविकम सुखम भवति। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग क्या डालेंगे जो प्रश्न बन जाएगा, तो यहाँ पर आपको डालना होगा ऑप्शन नंबर टू कस्या, यानी कि प्रकृत्या सन्निध्यो वास्तविक वास्तविकम सुखम भवति, कस्या होगा यहाँ पर। इसका हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो चौबीसवां प्रश्न पूछा गया है वो है कि अम्भोदा वृष्टिभ्य वसुधम आर्दयंती। दोस्तों यहाँ पर शब्दों और पदों के उच्चारण में जल्दी जल्दी गलती हो सकता है, इसके लिए सॉरी। और इसका जो यहाँ पर जो आपका सही उत्तर होगा क्या होगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार के, यानी कि के वृष्टिभा वसुधाम आर्दयंती, ठीक है। इसका पच्चीसवां प्रश्न आपका है कि चातका वने वसति, तो यहाँ पर क्या हम लोग दे सकते हैं, चातका कुत्र वसति, यहाँ सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर एक। तो इस तरह से हम लोगों ने 25वें प्रश्न के उत्तर को भी देख लिया। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका खंड ग है जिसमें लिखा गया अनुप्रयुक्त व्याकरण, यानी कि व्याकरण से प्रश्न पूछे गए हैं और इसमें आपका 15 नंबर का प्रश्न पूछा गया है जिसमें निर्देश दिया गया कि अधोलिखित वाक्येषु रेखांकित पदस्य संधि पदम विच्छेदम पदम वार चिन्हुत, यानी कि यहाँ पर ये जो आपका वाक्य दिया गया है तो यहाँ पर आपको जो है इसका संधि विच्छेद करना है। तो इसमें हम लोग देखें तो आपका छब्बीसवां में प्रश्न पूछा गया है कि सृष्टि रेशा रमणीय अस्ति, तो यहाँ पर आपका जो शब्द दिया गया है सृष्टि रेशा है ना, तो इसका आपको संधि विच्छेद करना है। तो संधि विच्छेद अगर आप करेंगे तो इसका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू सृष्टि जोड़ ऐसा, ये आपका सही है। इसका आपका सत्ताईसवां प्रश्न है कि इतस्ता बिरछा न भरमितव्यम, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर वन, ये ये वाला है ना, इतः जोड़ तत्ता, ठीक है। इसका हम लोग संधि विच्छेद करेंगे तो यही होगा। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अट्ठाईसवां प्रश्न है कि वाक जोड़ मयम तप उच्यते, तो ये जो शब्द है इसको हम लोग संधि करेंगे तो क्या होगा, वाग्मयम होगा, जो आपका ऑप्शन नंबर चार में दिया गया है। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका उनतीसवां प्रश्न है कि वर्षा जोड़ ऋतु कृषेभ्य सुखदायकम भवति, तो इसमें आप यहाँ जो इसका संधि करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर टू, यानी कि वर्षतु, ठीक है।
इसका तीसवां प्रश्न है कि सत जोड़ शास्त्रेन एवं लोक कल्याणम संभवम, तो यहाँ पर ये जो शब्द है इसको हम लोग संधि करेंगे तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा स शास्त्रेन, ये आपका सही होगा। इसको दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका अगले प्रश्न के लिए निर्देश दिया गया है कि रेखांकित पदानाम प्रकृति प्रत्ययो संयोज विभाज्य व विकलेभ्य चिनुत, यानी कि यहाँ पर जो आपका शब्द दिए गए हैं, वाक्य दिए गए हैं, तो इसका प्रकृति प्रत्यय किया गया है जिसमें संयोज या विभाज्य है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर आपको देना है। जिसमें आपका इकतीसवां प्रश्न पूछा गया है कि कार्याम तु ध्याने न किरितव्यत, तो ये जो किरितबियत है इससे कौन सा शब्द बनेगा? तो यहाँ पर तबियत प्रत्यय लगा हुआ है, इसीलिए इसका सही उत्तर होगा कर्तव्यम, यानी कि ऑप्शन नंबर टू। इसका तो आपका बत्तीसवां प्रश्न है कि अर्चनेन सरस्वती प्रश्ना भवती, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर एक, यानी कि पर्सन जो टॉप, ये जो शब्द है आपका प्रसन्ना, तो इसका हम लोग अगर विच्छेद करेंगे, इसका प्रकृति प्रत्यय करेंगे तो इसका सही उत्तर होगा पर्सन जो टॉप, ठीक है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका तैंतीसवां प्रश्न है कि नगर जो ठक देशम प्रगति प्रथम आरोहंतु, यानी कि यहाँ पर ये जो नगर जो ठक है तो इससे कौन सा शब्द बनेगा? इसको अगर हम लोग संयोज करेंगे तो कौन सा शब्द मिलेगा? तो ये आपका होगा सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू नागरिका। इसका चौंतीसवां प्रश्न है कि समय से महता को न जानती, तो इसका सही उत्तर होगा महत जोड़ तल। ये जो आपका है ना महता, इसको हम लोग वियोज करेंगे तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर एक महत जोड़ तला। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका पैंतीसवां प्रश्न है कि देहलिया कमल मंदिरम अवश्यमेव द्रष्टव्यम, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर जो है इसका सही उत्तर होगा टू, यानी कि दृश्य जो तबियत, इसमें जो है आपका तबियत प्रत्यय जुड़ा हुआ है, यानी कि दृश्य जो तबियत, इसका सही उत्तर होगा। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आगे आपका निर्देश दिया गया है कि उचित अव्यय पदम विकलेभ्य चिनुत, यानी कि यहाँ पर उचित अव्यय पद को भरना है और इसके सही उत्तर को पूरा करना है। जिसमें आपका छत्तीसवां प्रश्न पूछा गया है कि शरीरम आद्यम धर्म साधनम, तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर चार खलु, यानी कि शरीरम आद्यम खलु धर्म साधनम, ठीक है। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका सैंतीसवां प्रश्न है कि मगधस्य निरपा अशोका, यानी कि मगध का राजा अशोक था। कैसा राजा था? पूरा, यानी कि प्राचीन काल का पुराना राजा था।
इसका तो हम लोग आगे बढ़े तो अड़तीसवां प्रश्न है कि ईश्वर करोति तत् शोभनम, तो यहाँ खाली स्थान पर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री अतः, यानी कि ईश्वर अतः करोति ततः शोभनम। ठीक है, इसका उनचालीसवां प्रश्न है कि नागरात देवालय अस्ति, यानी कि नगर के बाहर एक मंदिर है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू बही, यानी कि नागरात बही देवालय अस्ति, है ना। इसका हम लोग आगे बढ़े तो आपका चालीसवां प्रश्न है कि मूर्खा खाली स्थान जलपंती, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर वृथा, यानी कि मूर्खा वृथा जलपंती। ठीक है, तो दोस्तों ये था आपसे Jharkhand बोर्ड के मैट्रिक के छात्रों के तीन अप्रैल को होने वाले संस्कृत के बोर्ड एग्जाम के लिए कुल मिलाकर के 40 वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर। दोस्तों इसके बाद हम आपके लिए सब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर भी इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दूंगा, इसीलिए आप सभी छात्र इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख सकते हैं, ताकि हम जब भी वीडियो को डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जल्दी के जल्दी पहुंच जाए। तो दोस्तों फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय Jharkhand, जोहार Jharkhand, बेस्ट ऑफ लक। आप लोग बोर्ड एग्जाम में बहुत ही अच्छे ढंग से लिखिए और फर्स्ट डिवीजन से भी ज्यादा मार्क्स से पास होइए। धन्यवाद।